तो आज 8 नवंबर 2022 को samsung ने stable Android 13 based one UI 5.0 का update जो है वो कुछ devices में रोल आउट करना स्टार्ट कर दिया है। तो आज के इस वीडियो के अंदर डिटेल में मैं बताने वाला हूं दोस्तों, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा और लाइक कर दीजिएगा इस वीडियो को। लाइक टारगेट हम लोग रखते हैं 90 लाइक, 90 लाइक आप लोग कंप्लीट कर दीजिएगा। और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पीयूष और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, samsung ने अगस्त के महीने में एस ट्वेंटी टू सीरीज में update दिया था, बीटा update. उसके बाद एस ट्वेंटी वन सीरीज में दिया, उसके बाद ए फिफ्टी टू में दिया, Z fold three, Z flip three, Z fold four, Z flip four, S twenty series, note twenty series. तो samsung ने samsung S twenty two series, S twenty two, S twenty two plus, S twenty two ultra के लिए जो स्टेबल update था वो अक्टूबर के लास्ट वीक में रोल आउट किया था, 25 अक्टूबर को। और अब samsung ने एस ट्वेंटी वन सीरीज के लिए साउथ कोरिया में जो stable Android 13 based one U I 5.0 का update है वो रोल आउट कर दिया है। तो जिन्होंने भी बीटा में रजिस्टर किया हुआ था और उनके devices में बीटा update आ रहे थे, तो अब एक update आया हुआ है जो कि फाइनल update है दोस्तों, फाइनल बीटा update. और इस update के बाद कोई भी बीटा update नहीं आएगा, आपका डिवाइस स्टेबल वर्जन पे आ जाएगा। बात करें update फाइल की तो 359 MB का update है, अक्टूबर 2022 का सिक्योरिटी पैच मिल जाता है। और ये लास्ट बीटा update है दोस्तों एस ट्वेंटी वन सीरीज के लिए, S twenty one, S twenty one plus, S twenty one ultra. और ये जो update है साउथ कोरिया में रोल आउट किया जा रहा है और बहुत ही जल्द इंडिया में भी जो फाइनल बीटा update है एस ट्वेंटी वन सीरीज के लिए वो रोल आउट करने वाला है samsung, जो कि हो सकता है कि इसी वीक में हमें जो स्टेबल update है वो एस ट्वेंटी वन सीरीज में देखने को मिल जाए। तो देखते हैं samsung फ्यूचर में क्या करता है। और भी अगर कोई न्यूज आती है या फिर update आता है तो आपको मेरे चैनल पे इंफॉर्मेशन देखने को मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।